सो हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में ये लास्ट वीडियो होने वाला है जो सबसे बड़ा होने वाला है वीडियो। अब बड़ा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसमें section A, section B, section C और सेक्शन डी सभी सेक्शन बताने वाला हूँ, चारों सेक्शन। और चारों सेक्शन को अगर आपको नहीं आता है तब कैसे करना है मैं बता दूँ। अगर एग्जाम देने जा रहे हो ना तो जा ही रहे होगे हंड्रेड परसेंट, तो इसको बिना देखे मत जाना। आपसे ये एक रिक्वेस्ट है, बस छोटा सा रिक्वेस्ट बस। आपने मेरे पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट किया, मानता हूँ, आपने अच्छा स्कोर करना भी है ये भी मैं मानता हूँ, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसा है ना जो आपको नहीं आता रहेगा। और मैं जो बताने वाला हूँ आज का, जो मतलब जो आज तक मैं पढ़ाया हूँ वो सबसे बेस्ट वीडियो ये होने वाला है। अगर थोड़ा सा स्किप कर दिए, थोड़ा सा एक मिनट भी कर दिए सेकंड, बहुत कुछ छूट जाएगा। पहले चीज़ पैसेज देखते ही आपको क्वेश्चन की तरफ, आज बहुत ये चीज़ बताऊँगा इंपॉर्टेंट है कि आपका टाइम बचेगा, जो एग्जाम में जा रहे हो लिखने ना उसमें टाइम बचेगा। देखो सबसे पहले ये क्वेश्चन देखते ही आपको क्या करना है, मैं इसमें से एक TRICK बताने वाला हूँ। ये क्वेश्चन देखते ही आपको पहले क्वेश्चन पढ़ना है, फिर उसके बाद पैसेज में से आपको आंसर खोजना है, फिर उसके बाद पैसेज में से आंसर खोजना है, जो कि मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ, एक एक चीज़ और अच्छी तरीके से बताने वाला हूँ जल्दी जल्दी। लेकिन देखो टाइम कम है आपके पास, मैं मानता हूँ, I agree, but थोड़ा सा देख लो आप ना। देखो इसमें का ये क्वेश्चन रहा कि how the whole history of mankind is dotted, तो सबसे पहले हम यही आंसर खोजेंगे कि यहाँ पर मैनकाइंड is dotted कहाँ पर है। मैनकाइंड is dotted जो यूनिक होता है, जो सबसे अलग होता है, वही चीज़ खोजेंगे। तो यहाँ से देखो the whole history of mankind मिल गया ना, एक मिनट आपको नहीं दिखा, यह देखो the whole history of mankind दिख गया ना। तो यहाँ से लेकर आगे स्टॉप तक रोक देना। आप बोलोगे भैया मैं यहीं पे रोक दूंगा तो रोक देना, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक स्टॉप ज़्यादा रोकोगे तो हो सकता है कुछ सारे का आंसर मिल जाए, ठीक है ना। ये चीज़ रहा पहले का TRICK. अब देखो दूसरा है what did Mahatma Gandhi advocate, what did Mahatma मतलब महात्मा गांधी एडवोकेट के बारे में बताना है। तो देखो महात्मा गांधी एडवोकेट पूरा सिर्फ पढ़ना है, और जब भी पढ़ो स्टार्टिंग से पढ़ो। तो महात्मा गांधी एडवोकेट मुझे मिल गया, तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे आके रोक देंगे। तो क्या हो गया, Mahatma Gandhi advocate advocate the need of trust and affection, यहाँ तक लिख देंगे, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। जल्दी जल्दी सीखते हैं, फटाफट सीखते हैं, बहुत कुछ सीख लेंगे आज, ठीक है। तो महात्मा गांधी एडवोकेट अगर आ गया आपको एग्जाम में तो आप करके आओगे, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। आगे what is the lesson of history of mankind, history बताना है किसका, मैनकाइंड का। अब देखो ध्यान से, इसमें भी खोजेंगे कि हिस्ट्री ऑफ मैनकाइंड, पढ़ते पढ़ते चले आएंगे, ऊपर से पढ़ेंगे जब भी पढ़ेंगे, है ना। हिस्ट्री ऑफ मैनकाइंड सिर्फ यही खोजेंगे और कुछ पढ़ेंगे नहीं, सिर्फ ये चीज़ खोजेंगे, हिस्ट्री ऑफ मैनकाइंड।
जहाँ मिलेगा वहीं हम क्या हो जाएंगे, रुक जाएंगे, है ना। जहाँ मिलेगा हिस्ट्री ऑफ मैनकाइंड वहीं हम रुक जाएंगे। देखो यहाँ पे मिल गया, यहाँ से लिखेंगे the lesson of history of the that truth and love always win and tyrants and murderers are always defeated, ये चीज़ लिख देंगे। तो इस प्रकार से आपको पैसेज करना है, ठीक है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे पैसेज करना, ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं, ठीक है। पैसेज इसी प्रकार से करेंगे, उसी में से छाटेंगे, हमेशा ध्यान रखना ये बात को। चलो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो आता है राइटिंग सेक्शन में सेक्शन बी, जो कि अब इसमें आर्टिकल लिखना होता है और एक लेटर लिखना होता है। आर्टिकल को ध्यान से सुन लो कि आर्टिकल जो होता है वो दो पेज करना, कितना, सिर्फ दो और दो पेज, दो से कम हो सकता है लेकिन दो से ज़्यादा मत करना। और हाँ, अगर बहुत लोग बोलते हैं हेडिंग लिखना या ना लिखना, आपके ऊपर डिपेंड करता है, लिखते हो नहीं लिखते हो। मैं बोलूँगा लिख लेना, अगर नहीं मन कर रहा है मत लिखना, तब भी नंबर मिलेगा अगर सही लिखते हो तो। तो इस बात का आप लोग ध्यान देना। अब बता दो कि, अ, इंपॉर्टेंट तो माई प्लान ऑफ फ्यूचर, अब क्या आपके पास टाइम भी नहीं बचा है, आप एक बार थोड़ा सा देख लो कैसे क्या होता है, ठीक है ना। जैसे करप्शन पे देख लो, पोल्यूशन पे देख लो, माई प्लान ऑफ फ्यूचर पे देख लो या स्पोर्ट्स पे देख लो, ये चीज़ है, देख लेना, है ना। अब आ गया है लेटर। लेटर को हम कैसे लिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। एक वीडियो है लेटर का जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, उसको जाके देख लेना, उससे सारा क्लियर हो जाएगा। फिर आ जाएंगे सेक्शन सी ग्रामर में। किसमें, सेक्शन सी ग्रामर में। ग्रामर को क्या करेंगे, क्वेश्चन हम देखेंगे और क्वेश्चन में से ही आंसर निकालेंगे, क्योंकि ये दो पाँच पाँच दो दो नंबर का होता है, पाँच क्वेश्चन होता है, और इसको फटाफट मुझे उम्मीद है आप लोग टिक कर देंगे पूरा, ठीक है, टिक कर देंगे। अगर आप कोई बता दे रहा है तो कोई बात नहीं, तब तो बड़ी अच्छी बात है, और नहीं बता रहा है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको करना ही करना है। जो वीडियो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ उसको ज़रूर देखना, क्योंकि ये फटाफट का जो सिलसिला है उसको जिससे कि कुछ ही मिनट में ये कंप्लीट करा दिया जाए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। देखो यहाँ पर है, यहाँ पर देखो यहाँ पर भी टिक लगाने वाला है। इसी प्रकार से जो ये अभी बताया था ग्रामर का सेक्शन, इसको भी आप जाके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इसको भी आप कंप्लीट कर लेना, ठीक है। अब आगे देखो यहाँ पर है ट्रांसलेशन। क्या है ट्रांसलेशन? ट्रांसलेशन मैं बता चुका हूँ, ट्रांसलेशन का एक छोटा सा वीडियो है, उसको प्लीज़ जाके वॉच कीजिएगा, आपको समझ में आएगा। छोटे छोटे टुकड़ों में वीडियो है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, एक एक करके फटाफट देख लेंगे, क्लियर हो जाएगा। क्लियर, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। आगे देखते हैं सेक्शन डी। सेक्शन डी में जो है long question है और शॉर्ट क्वेश्चन है। long question कैसे करेंगे, वाई what when then, ये सब आगे से हटा के, जिसे दा से स्टार्ट है या किसी का नाम से स्टार्ट है, वहाँ से यहाँ तक लिख देंगे। फिर पैसेज में बीच से कुछ टॉपिक को लिख देंगे। ये बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। समझ आ गई बात? इस प्रकार से लॉन्ग आंसर करेंगे तो समझ में आपको आएगा, क्योंकि ये ट्रिक है, कोई लॉजिक है ये, है ना। तो इस प्रकार से करो, क्योंकि अगर नहीं याद है तो, अगर याद है कि मिस्टर हेमल ब्लेम पेरेंट्स के अकॉर्डिंग कुछ भी थोड़ा बहुत भी आपको पता है ना, उसको लिख देना, छाप देना, करके आ जाना, क्योंकि करने से होता है, आपको छोड़ के नहीं। अगर करके आओगे तो कुछ ना कुछ नंबर मिलेगा, अगर छोड़ के आओगे तो जीरो बटे भेले मिलेगा भाई, कुछ नहीं मिलेगा। और देखो स्टेंजा, स्टेंजा जो होता है, स्टेंजा इसी क्वेश्चन में से स्टेंजा आपको छाट छाट के करना है, ठीक है। यहाँ पर देखो, देखो कीपिंग क्वाइट पढ़े होंगे, ए थिंग ऑफ ब्यूटी, बस दो कर, कर लेना, हो जाएगा आपका क्लियर, खत्म हो जाएगा, बस इतना ही करना है। इसी प्रकार से आपको एक बात ये ध्यान रखना है कि इतने बड़े क्वेश्चन में से सबसे लॉन्ग जो क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन लंबा जो लिखा रहा है, जैसे यहाँ से ये वाला, इसको करिएगा। जैसे कहाँ से लिखेंगे, द महाराजा डिसाइड टू, यहाँ से लेकर यहाँ तक पहले छाप देंगे, फिर लिखेंगे बिकॉज, बिकॉज लिखने के बाद पैसेज का कुछ पार्ट उठा के यहाँ पे आंसर में डाल देंगे, लिख देंगे, और इस प्रकार से आपका टोटल class -12th के लिए ख़त्म हो जाएगा। लेकिन एक बात और बता दूँ, क्या बता दूँ, चलो बताता हूँ स्टार्टिंग में। आपको एक चीज़ मैं बता दूं, कभी भी आप लिखना तो स्टार्टिंग से नहीं लिखना, जैसे यहाँ से लिखना, यहाँ पर एंड करना, यहाँ से लिखना, यहाँ पर एंड करना, कभी भी डॉट से जाके डॉट पे ही एंड करना होता है। इस बात को आप लोग नि-, लिख के रख लो और चाहे नोट डाउन कर लो, ठीक है ना। इस बात को आपको हमेशा ध्यान देना है। अब एक चीज़ और मैंने आपको भूल गया बताने के लिए, इसीलिए मैं इधर फिर से रिटर्न आ गया हूँ। देखो एक सबसे कठिन है, सबसे टफ है, देखो यहाँ पर ये जो पैसेज है ये बहुत ज़्यादा कठिन है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। देखो वा इतना कठिन नहीं आता है, ये भी बता दे रहा हूँ। देखो क्या है, why was the old man sad. तो सबसे पहले देखेंगे कि ओल्ड मैन क्यों दुखी है, तो यहाँ पर खोजेंगे तो वो तो मुझे मिल जा रहा है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी है जो नहीं मिलेगी, जैसे what lesson did he teach his son, ये मिल जाएगा, टीच नहीं मिलेगा, ये चीज़ तो नहीं मिलेगा आपको। अगर नहीं मिल रहा है, जैसे what lesson did he teach his son, अब यहाँ पर टीच हम खोजते रह जाएंगे पूरे पैसेज में, स्टार्टिंग से मैं खोज रहा हूँ, देखो टीच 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 मिला ही नहीं, मुझे नहीं मिला। अगर आपको भी नहीं मिल रहा है ना, तो हम टीच का सेकंड फॉर्म खोजेंगे, टीच का थर्ड फॉर्म खोजेंगे, तो मुझे यहाँ पर मिल गया टॉट। तो क्या लिखेंगे यहाँ से, he taught them that united they would be strong but disunited they would always he weak, ये चीज़ रहा, ठीक है। यहाँ से इस प्रकार से आपको लिख देना है, ठीक है। और हाँ, एक्सप्लेन द अंडरलाइन, अगर अंडरलाइन वाला है तो डिस्ट्रेस्ड है तो डिस्टर्ब लिख दो, मतलब इसी के आगे पीछे करके, छोटा आगे पीछे करके लिख देना, ठीक है जी। अब आ जाता है कभी-कभी कि टाइटल लिखने के लिए, टाइटल कैसे लिखेंगे। देखो टाइटल जो होता है, जो सबसे यूनिक होता है, सबसे अलग होता है, वही चीज़ मतलब कई बार होता है वो लिखा होता है, वही चीज़ हम टाइटल होता है। तो आई होप आप लोग समझोगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके बताना कैसा लगा और कौन से टॉपिक पे चाहिए वो भी कमेंट करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।